नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्नसेन भारती। आज हम बात करेंगे Single Use Plastic के बारे में, यानी कि बिहार सरकार जो है आने वाले दो दिनों में Single Use Plastic पर बैन लगाने जा रही है। बिहार में 14 दिसंबर की मध्यरात्रि से Single Use Plastic की खरीद बिक्री प्रतिबंधित हो जाएगी। बता दें कि बिहार सरकार के पर्यावरण विभाग ने इस बात की जानकारी दी है कि राज्य में Single Use Plastic पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई है। साथ ही यह भी कहा गया है कि इससे नियमों का जो पालन नहीं करेगा उसे भारतीय दंड संहिता के तहत कार्रवाई भी की जाएगी। इधर जनसंपर्क विभाग की ओर से यह बताया गया है कि 14 दिसंबर 2021 की मध्यरात्रि और उसके बाद सिंगल यूज वाले Plastic और थर्मोकोल से बने सामग्रियों पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया गया है। इसके आयात, विनिर्यात, परिवहन, वितरण और विक्रय करना दंडनीय अपराध होगा। विभाग द्वारा यह भी बताया गया है कि Single Use Plastic से बनने वाले सामान जैसे कि Plastic के कप, प्लेट, चम्मच, थर्मोकोल से बने कप, कटोरी और प्लेट के अलावा Plastic से बने बैनर और ध्वज, Plastic के पानी पाउच जैसे सामानों की बिक्री नहीं होगी। अगर कोई इनका प्रयोग करते हुए पकड़ा जाता है तो उस व्यक्ति पर आईपीसी की धारा के तहत दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। जनसंपर्क विभाग की तरफ से यह बताया गया है कि पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग बिहार सरकार की अधिसूचना संख्या 406 ई दिनांक 16 जून 2021 और बिहार गजट में दिनांक 18 जून 2021 को प्रकाशित है। ऐसे में अब कहा जा रहा है कि इस तरह के Plastic और थर्मोकोल इस्तेमाल करने के ऊपर कार्रवाई की जा सकती है। हालांकि बिहार सरकार को इसको लेकर जून में ही सूचना जारी कर दिया था। अब यह 14 दिसंबर की मध्यरात्रि से प्रभावी हो जाएगी। पर्यावरण विभाग की ओर से जारी अधिसूचना में इस बात की भी जानकारी दी गई है कि अगर इन नियमों का कोई भी व्यक्ति उल्लंघन करता है तो उसके खिलाफ पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 की धारा 15 के तहत कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी। इसके तहत 5 साल की जेल के साथ ही 1 लाख रुपये जुर्माना अथवा दोनों का प्रावधान लागू किया गया है। बता दें कि अन्य राज्यों में बहुत पहले ही Plastic बैन हो चुका है, जिसमें कि उत्तर प्रदेश में भी Plastic बैन हो चुका है। यहाँ पर दुकानदार Plastic के बैन कैरी बैग की जगह कॉकेट के बैग का इस्तेमाल करते हैं। दरअसल Plastic के उपयोग से पर्यावरण खराब हो रहा है, खासकर मिट्टी की उपज शक्ति भी कम हो रही है। केंद्र सरकार ने Single Use Plastic को अगले साल से बैन करने का फैसला लिया है, यानी कि 1 जुलाई 2022 के बाद से Single Use Plastic से बनने वाले सामान को बनाने जैसे कि स्टॉक में रखने और बेचने पर पूरी तरह से बैन लगा दिया गया है। केंद्र सरकार ने Plastic Waste Management Amendment Rule 2021 के तहत अगले साल जुलाई से बैन होने वाली वस्तुओं की एक सूची जारी की है, जिसमें Single Use Plastic से बनने वाली कई चीज़ों को शामिल किया गया है। इन वस्तुओं का इस्तेमाल हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में करते हैं। इसके साथ साथ यह भी साफ कर दिया गया है कि अगले साल यानी कि जुलाई 2022 में Plastic पर पूरी तरह से बैन लगा दिया जाएगा।
जान लें अगले साल जुलाई से किन किन बस्तियों पर केंद्र सरकार जो है वह प्रतिबंध लगाने जा रही है। इसमें ईयरबड्स और Plastic स्टिक, दूसरा है गुब्बारों वाली Plastic की स्टिक, तीसरा है Plastic के झंडे, चौथा है कैंडी स्टिक और आइसक्रीम स्टिक, पांचवा सजावट के लिए पॉलीएस्टलाइन थर्मोकॉल का जो इस्तेमाल करते हैं उस पर बैन होगा। छठा है प्लेट, कप, गिलास, चम्मच, चाकू और ट्रे जैसे Plastic के बर्तन, इस पर भी सरकार की तरफ से प्रतिबंध लगाया गया है। मिठाई के डिब्बे, निमंत्रण कार्ड और सिगरेट के पैकेट के चारों ओर लगे होने वाली Plastic, इस पे भी जो है केंद्र सरकार ने बैन लगा दिया है। 100 माइक्रोन से कम की Plastic या फिर पीवीसी बैनर जो है इस पे भी केंद्र सरकार की तरफ से प्रतिबंध लगा दिया गया है। एक तरह से कह लें Plastic को रोकने के लिए केंद्र सरकार और राज्य सरकारें भी जो है लगातार नियंत्रित कर रही है। ऐसे में अब देखना है कि इस पर कितना नियंत्रण सरकारें कर पाती है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।